बॉलिवुड की पांच ऐसी हाई बजट मुवीज जिन्होंने लोगों को बुरी तरह से निराश किया और फ्लॉब हो गई और हम भारतिये लोग गोरे पन को लेकर इतने ज्यादा अब्जेस्ट क्यों है दुनिया के कुछ ऐसे अजीब और ख़दरनाक ब्रेज जिन्हें देखकर आप हैरान रह जाएंगे और साओधी अरब के रेकिस्तान में बने इन ग्रीन सर्कल्स का रहसे क्या है जंगल में मिली कुछ ऐसी अजीब और रहसे में चीजें जिनके रहसे को वेग्यानिक भी नहीं सुलचा पाए बताएंगे सब कुछ बस आखिर तक बने रहीएगा वैसे तो बॉलिवुड में कई मूवीज आती हैं और चली जाती हैं पर कुछ ऐसी मूवीज होती हैं जिनका बजट बहुत ज्यादा होता है राधेशया मूवी जिसका बजट 300 करोड था पर लोगों ने इसे बिल्कुल पसंद नहीं किया और ये फिल्म 214 करोड कमा कर ही सिनेमा घर से बाहर चली गई इसके अलावा अक्षे कुमार की पृतिवराज तीसरे नंबर पर आती है जिसमें कुछ भी अच्छा नहीं था चौते नंबर पर हैं प्रभास की साहो जो टेक्निकल माईनों में अच्छी फिल्म थी लेकिन इसकी स्टोरी को लोगों ने बिल्कुल पसंद नहीं किया और अंत में बात करते हैं आदी पुरुष की जिसने पूरे भारत को डिसपॉइंट किया था पेमस एक प्लेस काजोल उननेसो पिचानवे में ऐसी दिखती थी वहीं 2023 में आज वो ऐसी दिखती है इन दौनों ही फोटोस में काजोल के चहरे पर बहुत बदलावाएं हैं वो पहले से कई गुना ज्यादा गोरी हो गई जिससे पता चलता है कि हमारी सोसाइटी गोरेपन को लेकर कितनी ज्यादा अबसेस्ट है ये सिर्फ बॉलिवुट की बात नहीं है बलकि पूरी सोसाइटी की है हमारी सोसाइटी के कालेपन को एक प्रॉबलम की तरह समझा जाता है जिसका शिकार सबसे ज्यादा लड़किया होती है और लड़के भी गोरेपन के लिए कई सारी क्रीम लगाते है जिसकी वज़ा से फेरनेस क्रीम्स का मार्केट इंडिया में तीन हजार करोड रुपए से ज्यादा है ऐसे एक्टर जिनका करियर डूबने वाला था लेकिन फिर उन्हें का ऐसी फिल्म मिली जिसने उनके करियर को बचा लिया इस लिस्ट में सबसे पहला नामक्ष कुमार का आता है जिन्होंने अपने करियर के शुरुआत एक्शन हीरो के तौर पर की थी लेकिन बाद में उनकी फिल्म में चलना बंद हो गई और उनकी 16 मूवीज फ्लॉप हो चुकी थी सबसे बेस्ट फिल्मों में से एक साबित हुई लास्ट में सिधार्थ मलोतरा की बात करते हैं जिन्होंने पांच लगातार फिल्म में फ्लॉप दी थी फिर 2021 में शेर शाह मूवी से इन्होंने कमबैक किया फेक्ट नमर 8 इंडियन घरों में जो पंक लगे होते हैं उनमें ज्यादा तर तीन ब्लेड्स ही होते हैं पर क्यूं ज्यादा तर इंडियन पंकों में ब्लेड्स तीन होते हैं देखिया अमेरिका जैसे देशों में पंकों में पंखे इसलिए होते हैं, क्योंकि उनका काम रूम के वेंटिलेशन को मेंटेन करना होता है साथी साथ तीन ब्लेट्स वाले पंखों का कास्ट भी कम पड़ता है अक्सर शुतरमुर्ग जैसे जानवर को माद दे देता है और जब बात इनके अंडों या फिर बच्चों पर आती है तो ये काफी प्रोटेक्टिव होते हैं ऐसे में जब कोई शिगारी इनके बच्चों या फिर अंडों परहमला करता है तो ये उन्हें सबसे पहले जमीन से चुपाता है जिससे ये प्रतीत होता है कि डर के मारे शुदर मुर्ग ने अपने सिर को चुपा लिया है क्या आपको पता है कि पारले जी बिस्कुट की शुरुआत भारत को अंग्रेजों से आजादी दिलाने के लिए हुई थी दरसल बात 1929 की है जब मोहन दयाल चौहान ने एक पुरानी फैक्टरी खरी दी टौफी बनाने के लिए ये फैक्टरी वैले पारले नामक जगा पर थी तो इस कंपनी का नाम भी पारले पढ़ गया ये कंपनी इंडिया के सुदेशी मुवमेंट से प्रभावित होकर बनाई गई थी मोहन दयाल जी का मानना था कि भारतिये लोगों को भारतिये कंपनी की बनी हुई चीजें ही खानी चाहिए उस समय मार्केट में सारी विदेशी बिसकुट बराने वाली कंपनी फेमस थी इसलिए उन्होंने 1949 में पारले ग्लूकोस बिसकिट लाँच किया जो भारतिये लोगों के टेस्ट के हिसाब से बनाया गया था इसके बाद पारले जी को काफी पसंद किया गया और यहीं से पारले की खानी शुरू हुई पर क्या आपको पता है कि इन ही ग्रीन सर्कल्स में साओधी अरब अब टेक्नलॉजी की मदद से खेती कर रहा है चंद्रियान 3 को लांच करने के बाद भारत अब समुद्र में भी एक मिशन लांच करने वाला है भारत की तरफ से समुद्रियान मिशन चल्द ही लांच होने वाला है जिसके बारे में चलिए हम आपको बताते हैं आपको टाइटन सम्मरीन के बारे में पता होगा जो समुदर के 4000 किलो मीटर नीचे गई पर वापिस नहीं आ सकी लेकिन भारत की तरफ से लॉंच किया जाने वाले समुदरियान मिशन में जो पंडुबी जा रही है वो 6000 किलो मीटर नीचे जाएगी इस पंडुबी का नाम मद जहास को उठाया जाता है इसके बाद बात करते हैं चीन के डेथ ब्रिज की जिस पर चलना मौत को दावत देरे जैसा है एक सेफटी बेल्ट के साथ इतने खतरनाक ब्रिज पर चलना होता है जो की खतरे से खाली नहीं गेट शीड मिलेनियम ब्रिज भी कावी अजीब है जो उसे सास लेती जमीन देखी जैसे आप वीडियो में भी देख सकते हैं ये जमीन इस तरह से सास कैसे ले रही थी इसके बारे में वैग्यानिक भी पता नहीं लगा सके इसके लावा दोजान उन्नीस में अमाजान के जंगलों में बीच बीच में एक मरी हुई विशाल काय श शेर जरूर करें आपका एक शेर हमें मोटिवेट करता है ऐसी और वीडियो बनाने के लिए धन्यवाद